हेलो दोस्तों अगर आप एंजिन रिंग कर रहे हैं और अगर आप अब तक एक भी extension बोर्ट नहीं बनाए़ तो दोस्तों इस वीडियो में आप देखने के बात आप message बना सकते हैं extension कर डाचे रहा है इस लिए दोस्तों मैं इसके उपर वीडियो बना रहा है दोस्तों इस इस एकस्टेंशनर बोर्ट को बनाने के लिए आपको जो मेटीरियल चाहिए पहले मिन्यक्ट चाहिए नोगे इसमीद दीए dari इसके बाद 200 चाहिए एक पावर सोकट चाहिए 16 फ Mayo का है दूसरी चाहिए यह normal सोज़्व manif रिग उसके वाथ एक सविच दोनों के लिए और एक चाहिए आपको ईंडिकेटर ताकि कि आपको पता चल सके की कर्रadd और रहा हया कि नहीं और दोस्तों इसके बाद में आपको बताते हूं कैसे मैंने इसकी wiring किए और वायरिंग करने से पहले इसको माइकसीट को कटिंग करके आपको इसके conscious करना पड़ता है और दोस्तों इस वीरम काे सारी video यूटीव पर पड़ हैं आप देश सकते मैंने कैसे इसको फिटिंग कीया है दोसको में अई से वी कम आपको बताओं का कैसे आप को वाइरू बंख करें सी दोस्तों में यृट्स को से पर को दोस्तों यह देखिए मैंने यहां पर हैं आपको आफको फावर सॉकेट और यह average इसे इसका स्वीच एद्ग कैसे कर रहे हैं और यहां पर इंडिकेटर dar लगा रगा है दोस्तों आप यहां पे देख रही कि मैंने हमें दो गलड के वाइर लगा रहे हैं एक एक रेड कलर दूसरा ब्लू कलर दोस्तों रेड कलर जो लाइव वैर फीस वाइर के लिए कंपलसरी है electricity में अगर आपको में की सप्लाइ देने तो आपको रेड वायर ही यूज़ करना जरूरी है दूसरे जब मैंने neutral के लिए हमने blue गए अगर आप बस black वायर नहीं है तो आप neutral के लिए blue भी यूज़ कर सकते हैं तो दोस्तों मैं बताता हूं मैंने कैसे इसमें वायरिंग कर रखी है प्रोपरली दोस्तों पहले हां से देख लीजिए एक मैंने हां यहां से दो वायर निकाल रहे हैं एक रेड एक ब्लू रेड है जो में वायर है में की वायर है यानि कि फेस की वायर है इंडिकेटर के नीचे वाले हिस्से मैंने इसको कनेक्ट किया घ्लिट इं है मैंने यह जो कि फेस की बार उसके जस्ट बाद मैंने इसी मेन को मैंने दूसरे स्विच के स्विच के नीचे वाले से कनेट कर रही है दोस्तों हमें आपको मालूम होना चाहिए कि अगर आप किसी भी सॉकिट को या फिर किसी मेटरियल चला अच्छा किसी भी इलेक्ट्रिक इंडिकेटर में मैंने दिया है फेस की सप्लाई उसी इंडिकेटर से जो फेस वार है उसको मैंने इससे करनेट कर रखा है यह स्विच है पावर सॉकेट का सुच है उसके नीचे वाले हिस्से से करनेट कर दिया है उसके जस्ट वार इस दूसरे सॉकेट जो यहां से में आ रह इस स्विच्ट से ओपरेट हो चले और जो दूसरा सोकेट है इस स्विच्ट से चले बेसिकलिए हम दो इसी इस दो सोकेट लगा है इन दोनों के लिए लगा रखा है इंडिविज्वल पावर सोकेट के लिए पावर सुच लगा रखा है और नॉर्मल के नॉर्मल वाल लगा आछ दोस्तों हमारे की लिए सबसे पहले की सप्लाई देनी पड़ेगे इस कोपर वाले सब्साइब चांप दोस्तों और यहां पे दोस्तों यहां पर गौर क्या तियुक्त से अपकेरगिख चपता इस तो पीस सपलाइड देना इसकेशप करें किसougher कि आप आपकेर्निक के आप चैंस आपको मालूम हो गया हमें दो वायर किसली चाहिए होता है फेस होती है करण्ट आने के लिए और जो न्यूट्रल करण्ट को जाने के लिए यहां से जो इंडिकेटर हमने स्टार्टिंग में लगाया था सबसे पहले हमने न्यूट्रल का सप्लाइ दिया है और इसी वायर को हमने बाहर निकाल रहा है दोस्तों यह लगा दिया उस लगाने के बाद देखो सबसे पहले में नीचे वाले हैसे से न्यूट्रल दे रखा है ओके दोस्तों हमें किसी भी इस extension board को चलाने के लिए minimum दो वायर के आप सकता है अगर तीसरा वायर भी आप यहां पर कनेक्ट कर सकते हैं अगर आपको टीचर बोल रहे हैं जो की और्थिंग का वायर हो वह और्थिंग का वायर होगा यहां से इस सॉकेट से सॉकेट में आपको तीन वायर लगा है यहां पर तू पिन का प्लक के अलावा थ्री पिन का पलक आते वह लगाना पड़ेगा अगर आप अर्थिंग का वायर भी निकालते लेकिन अगर आप नॉर्मल कुछ चलाना चाहते हैं आप कोई पावर स्जूच हमने लगाया है अगर आप चाह किया है दोस्ता आई यह हमने जो वोड बनाए है यह चल रहा है कि नहीं चल रहा है कैसे इसमें आपको हम बताएंगे दोस्तों यह हमारा पूरत तयार है मैं आपको इसको चेक करके दिखाता हूं है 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 कि अाप